नवस्कार दोस्तों, सुबा का वक्त है, हलाके सुबा का क्या भी करीब करीब 9 बज चुके हैं और आप यहां के दृष्ट को दिपकर शायद आपको अंदाजा नहीं होगा कि हम लोग कहा हैं अगर चारो तरफ अभाया कैमरा घुमाएंगे तो ऐसा लगेगा कि हम लोग हिमाचल में हैं किसी हिल स्टेशन पर हैं, चारो तरफ कोहरा है, इतना घना कोहरा कि 25-30 मीटर ठीक से देख नहीं रहा है और जब हम लोग दिल्ली से चले थे, पेरिफेरल हाइवे से, तब तो वहाँ 10 मीटर भी ठीक से नहीं देख रहा था और रास्ते में 2-3 जगर, कई गाड़ियां आपस में टकराती हुई और कई ऐसी गाड़ियां एक्सिडेंट के बाद अस दरस किस्कती में भी लेकिन जैसे तैसे उस कोहरे को पार करते हुए, जो एक घंटे का सफर होना चाहिए, उसको 23-23 गंटे में टै करते हुए, हम लो दोक जा रहरे है, कुरुछेत, कुरुछेतर में आज किसानों की महा पंचायत है। में कहा जा रहा है, बहुत बड़ी धीर देपने वाली है। कई किसान संगर्ठनों के नेताव वहां वनज पर होगे क्या बोलेंगे ही वहां किसानों हर हैं था एक परंदों राष्टे में लगाई इस पर आतो दिखा जा रही है लेकिन ने इस थंड को बना रहस मैसा बना दिया है और उन पांड़ भी और इसरे में पी रहा है और दिखेंगे, यह जो जहां हम लोग है मिखल, इसको बिल्ली की तरफ 15 km आगे तिंगू बार्डर है, तो तिंगू बार्डर पे लाखों किसान है, जिंता हम लोग कई बार किसान है, वहां ट्रैक्टरों के साथ बैठें है, वो इस कोहरे में कैसे होंगे, क्या होंगे, हम ल पूरे इस एरिया में बिल्ली चेले के हर्याना के लिए आज माहौल एकदम बदला सा लगा, अब इसका पंचायत पे भी कोई असर होगा, या आने वाले कोहरे एच्छट जाएंगे, क्या होगा, पंचायत, किसान पंचायत, जो महापंचायत को उच्छत थी, क्या होगा, इस इलाके की सबसे बड़ी पंचायत बने वाली है, क्योंकि वो जो हर्याना के सबसे पापुलर जो नेता है, गुर्णाम की चड़ूनी, उनका वो इलाका भी है, वो बेल कुई है, तो यह देखने की बात होगी, अब यहां से कोडी जेर में हम लोग निकलेंगे, और यह सवाल है, यह कोहरा अभी तो चट जाएगा, तो गंटे, तीन गंटे में, सूरज का जब इस कोहरे के बीच से सूरज निकलेगा, तो कोहरा चटेगा, लेकिन अब क्या आंदोलन पर भी कोई कोहरा है, क्या, आंदोलन पे तो देखिए, कोहरे के वादल 26 तारीक से ही, और 26 जन्वरी से थोड़ा ज्यादा हुआ, लेकिन अगर 26 जन्वरी नहीं भी होता, तो इस तरह के जब आंदोलन चलते हैं, जहां कि महीनों महीनों से लाखों लेके बैखे हैं, वो जब इतना कोई लंबा अंदोलन होता है, उसमें कहीं दौर आते हैं, कभी वो आपको लगेग अचानक कि वो बहुत अंदोलने कमजोर हो गया, कभी लगेगा अचानक जोस आ गया, बढ़ गया, कभी लगेगा कि ये बहुत खैल रहा है, कभी लगेगा कि एक हमारे लिए भी अजूबा है, क्योंकि बिछले 30-40 साल के अपने पत्रकारिता और समझ पढ़ाई के दिनों स इतना बड़ा अंदोलन तो न हमने देखा है, कभी कोई किसान अंदोलन किसी देखा नहीं, तो यह एक नया प्रियोग है, और जिस किसान अंदोलन की लोग बात करते हैं, अगर बड़ा अंदोलन जो टिकाइट का था 1988 को का अंदोलन, जब 4-5 लाग किसानों के साथ पर और उसके बाद कितने छटके भी बीच में लगे आंदोलन को जिसका जेकी छब्रिक जन्वरी को करते हैं, लेकिन उसके बाद भी अभी वी किसान बैठें इस ठंड में भी, इस कोहरे में भी आप कल्पना कर सकते हैं, अभी तो चलिए कोहरा है, ठंड उतनी नहीं, लेक आंदोलन कारियों का मजा कुडाते हुए था, यह आंदोलन जीवी हैं, बर्जीवी हैं और एक तरह से बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो एक प्रदान मंत्री को नहीं कानी चाहिए, उस तरह से उस पार्टी के पुरोधा को जो पार्टी आंदोलन के गर्व से निकली, 77 में जन्संग ती जो जन्ता पाटी के साथ सरकार में आई 80 में भार्तिय जन्ता पाटी का हुदे हुआ और भार्तिय जन्ता पाटी का इ Mythical का इतिहास देखेंगे 80 से लेकर 2020 तक ना जाने कितने तरह की आंडोलन प्रतुरसक्त दर्ना में हितालिया लेकिन आज अगर आप आंदोलन का मजा कुराते हैं, माकों लोराते हैं, तो मुझे लगता है आजादी के पहले का इतिहास, आजादी के बाद का इतिहास, अलग-अलग राज्यों में चलने वाले आंदोलन, और 2011 का हुआ अन्ना आंदोलन, जिस अन्ना आंदोलन से यूपिय तो ये भी सवाल है और उसके बाद अब यही कि यह कोहरा क्या आंदोलन पर भी है या किसानों पर एक दबाव है क्योंकि छेटर भी नोच चुके लेकिन अगर दूसरे तरह से देखें तो जो आंदोलन दिली की सीमाओं तक सीमित था दिखता था वो आंदोलन अब हरियाना औ उसके पहले बिजनाओ और उसके पहले मुजफर नगर और अब आज हम जहां जा रहें कुरुचित तो अगर ये गाउं की तरफ जा रहा है शहरों की तरफ जा रहा है हर्याना यूपी की तरफ जा रहा है इसका मतलब मैं तो इसको देखता हूं आंदोलन का विस्तार हो रह वो सीमित दाइरे में हम देख रहे थे अब अगर गउं में जा रहा है तो विस्तार हो रहा है और ये बल्कि ये भी है कि इसमें हर कौन हर जात के लोग अब जुट रहे हैं पहले दीरे दीरे ये लगा था जैसे कि कुछ पस्मी उतर्पदेश हर्याना के जात कुछ समुदाय के लोग पन्जाब के सिख समुदाय के लोग ऐसा नहीं है अब ये आंधोलन द्यापक हो रहा है और इसका विस्तार ये पंचायतों पंचायते बता रहे हैं तो कि वहां हम लोग चाथी गाजरी में जब गय थे खुद हमने देखा कि वहां जात समुदाय के साथ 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 दोस्तों फिलाल इस दिरिश्ची के साथ जो हर्याना में आपको शिमला जैसा दिखेगा और हलाके मैं कहूंगा कि ठंड थोरी कम है लेकिन फिर भी कोहरा है और इस कोहरे में हमारी यात्रा दो घंटे धाई गंटे ज्यादा लंबी हो भी है लेकिन कुरुचेत्र में क्या ह हथ भी है कुरुचेत्र का जिक्र हम लोग सुनते रहे कुरुचेत्र की लडाई का जिक है उस कुरुचेत्र में आज महापंचाईत और जो कुछ किसान्पनलां का दावा है कि वहा उस फिर जुटने वाली है अब उस घीर से कोई संदेश या संकेथ निकलता है और यह सिलसिला लगातार है अभी बीच में परसो मेबात में भी महापंचायती और अभी जो मुझे किसी ने किसी किसान आंदोलन के किसी प्रवक्ता की तरब से जानकारी नुए कि अगले56 दिनो तक लगातार महापंचायत गाउं के लोग जो दरसल गाउं में बैठे हुए किसान हैं उनकी भाज़ेदारी जब तक नहीं होगी तब तक इस आंदोलन का विस्तार और उखान चाहिद सरकार नहीं देखवाई गिया सरकार पर दवाव नहीं बनेगा और हर्याना चोके खटर के सरकार है जुस्षेन चौ चौटाला पर भी है अंदोलनकारी नेताओं का किसानों का क्योंकि दूश्षेन चौटाला की पाटी उनके दस बिधायकों के समर्थन से ही ए सरकार चल रहिए तो लगातार अब रहीलियों ने ये आवाज भ्यूक्ति है कि चौटाला इस सरकार से समर्थन वापस रहे जो जो आगे की तस्वीर होगा वो आपको दिखाऊंगा हमारे सहीयोगी अब हैं कैमरी के पीछे हैं और इन तस्वीरों के साथ इस मौसन के साथ और सुछ देव ठावा से इस वीडियो को खत्म करते फिर मुलाकात होगी नबस्तार